नमस्कार हिंदुस्तान। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं बेस्ट Export Business सेटअप की। किसी भी बिजनेस को करने के लिए उसका एक बिजनेस स्ट्रक्चर होना चाहिए, उसका एक पोर्टफोलियो होना चाहिए, और खास करके जब हम Export Import business की बात करें या इंटरनेशनल बिजनेस की बात करें तो यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका एक कंप्लीट बिजनेस स्ट्रक्चर, क्योंकि यही वो बिजनेस स्ट्रक्चर होता है जो आपको आपके बायर के सामने अश्योर्ड करता है बिजनेस करने के लिए। डील प्रोसेस बहुत बाद में होता है दोस्तों, सबसे पहले इंटरेक्शन होता है बायर और सेलर का, और अगर बायर और सेलर के बीच में एक एश्योरेंस लेवल क्रिएट हो जाए तो फिर आगे डील प्रोसेस शुरू होता है। आज मैं आपको स्मॉल इन्वेस्टमेंट और एक कॉर्पोरेट बिजनेस स्ट्रक्चर दोनों के बारे में बताऊंगा, उसके साथ में ऑनलाइन अवेलेबिलिटी यानी बायर सर्चिंग मेथड या बायर अट्रैक्शन मेथड कैसा हो सकता है, उसके लिए भी इस वीडियो के अंदर हम स्टेप टू स्टेप सारी चीजें कवर करेंगे। वीडियो एंड तक आपको देखना है ताकि अगर आप एग्जिस्टिंग एक्सपोर्टर हैं या नए स्टार्टअप हैं तो आप लोगों को समझ में आ सके कि क्या-क्या ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो आपके बिजनेस को रॉकेट की तरह ग्रो अप करवा सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों सबसे पहले जब हम बात करते हैं बिजनेस स्ट्रक्चर की, तो बिजनेस स्ट्रक्चर के अंदर Export Business स्ट्रक्चर जो होता है वो दो पार्ट में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। यहां पे एक प्रोप्राइटरशिप बिजनेस स्ट्रक्चर होता है। प्रोप्राइटरशिप बिजनेस स्ट्रक्चर के अंदर एंटिटी आपको रजिस्टर्ड करनी पड़ती है, जो आप सोपेक्ट के बेसिस पे, गुमास्ता या ट्रेड लाइसेंस के बेसिस के ऊपर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, और आपको एक करंट अकाउंट ओपन करना होता है। आइदर आप लोग जीएसटी के बेसिस पे भी अपना करंट अकाउंट ओपन करवा सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप पे आपको लेना होता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोड यानी इंपोर्ट एक्सपोर्ट सर्टिफिकेट। उसके बाद में जो भी आपकी कमोडिटी है, जिस प्रोडक्ट में भी आप डील कर रहे हो, उसका आपको एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल यानी आरसीएमसी जिसे कहा जाता है, रजिस्ट्रेशन कम मेंबरशिप सर्टिफिकेट, वो आपको लेना होता है। अगर आपने एंटिटी को जीएसटी के बेसिस पे रजिस्टर्ड नहीं किया है तो फिर आपको जीएसटी और एमएसएमई। अगर मैं इसे फूड एंड एग्रीकल्चर के अकॉर्डिंग देखूं दोस्तों विथ एसेसरीज, तो ये जाता है अठारह हजार रुपए के समथिंग। अब यहां पे फूड एंड एग्रीकल्चर के लिए मैं बता रहा हूं, बाकी प्रोडक्ट के बेसिस के ऊपर इसकी प्राइस जो है वो बढ़ती रहती है। जैसे अगर आप स्पाइसेस में काम कर रहे हो तो स्पाइस बोर्ड की आपको आरसीएमसी लगेगी, एडिबल ऑयल में काम कर रहे हो तो एडिबल ऑयल की लगेगी, कोकोनट में काम कर रहे हो तो कोकोनट बोर्ड की लगेगी, और टी के अंदर काम कर रहे हो तो टी बोर्ड की लगेगी। ऐसे जो 36 टाइप ऑफ बोर्ड हैं उनकी प्राइसिंग के अकॉर्डिंग आपके बिजनेस स्ट्रक्चर की जो प्राइस है वो अप एंड डाउन हो जाती है। लेकिन कुछ स्पेशल डॉक्यूमेंट होते हैं जैसे फूड लाइसेंस जो होता है एफएसएसआई का एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए सेंट्रल का एफएसएसआई लगता है। ब्रांड रजिस्ट्रेशन यहां पे लोग नहीं करवाते हैं। ब्रांड रजिस्ट्रेशन अगर प्रोप्राइटरशिप अगर आप कर रहे हो तो आपके लिए मस्ट है कि आपको एक ब्रांड रजिस्ट्रेशन जरूर करवाना चाहिए और अपने बिजनेस को और थोड़ा सा हाइक करने के लिए, एक स्टैंडर्ड पोर्शन बनाने के लिए आपको आईएसओ लेना चाहिए। आईएसओ भी थ्री ईयर के लिए होता है दोस्तों। यहां पे ये जो ब्रांड रजिस्ट्रेशन, आईएसओ, ये चीजें जो है वो आपके बिजनेस को एक स्ट्रांगली स्टैंडर्ड प्रोवाइड करती है, ताकि जब बायर आपके साथ में कनेक्ट होता है तो उसे ये लगता है कि हाँ यार ये प्रोप्राइटरशिप है या एक फर्म है लेकिन स्टेबल है, ये भागने वालों में से नहीं है। अगर गल्फ वगैरह कंट्री में काम करते हो तो यहां पे हलाल सर्टिफिकेट आपको, चाहे वो फूड आइटम्स हो, स्पाइसेज हो, वहां पे हलाल लगता ही लगता है। इसी तरीके से कुछ और स्पेशल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, गैप सर्टिफिकेट होता है, एफडीए का भी यूएसए में काम कर रहे हो तो एफडीए होता है, अगर यूके वगैरह में ऑर्गेनिक में काम कर रहे हो तो यूकास होता है। ऐसे कुछ और सर्टिफिकेट्स होते हैं जो यहां पे वर्केबल होते हैं, जिनको स्पेशल डॉक्यूमेंट्स बोला जाता है। अब आते हैं कॉर्पोरेट बिजनेस स्ट्रक्चर में। अब आपको यहां पे इन दोनों के बीच में डिफरेंस समझने की कोशिश करनी है। कॉर्पोरेट बिजनेस स्ट्रक्चर में एंटिटी नहीं बनती है, यहां पे एमसीए यानी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंतर्गत आपकी एक कंपनी बनाई जाती है जो एज एन सिंगल डायरेक्टर भी हो सकती है, यानी वन पर्सन कंपनी जिसको बोला जाता है। आप एज एन डबल डायरेक्टर यानी डायरेक्ट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी बना सकते हो। ये सिंगल डायरेक्टर भी प्राइवेट लिमिटेड होती है, लेकिन इसमें सिंगल डायरेक्टर होता है, डिफरेंस यही है। इसके अलावा आपके हाथ में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, पब्लिक कंपनी होती है, प्रोड्यूसर कंपनी होती है, आप कोई भी कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर जो है वो यहां पे चूज कर सकते हो। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो सर्टिफिकेट है वो भी यहां पे कॉमन है, जो आपको प्रोप्राइटरशिप में भी लगता है। ईपीसी आरसीएमसी भी सेम है, जीएसटी भी सेम है, एमएसएमई भी सेम है। दोस्तों यहां पे जो बेसिक डिफरेंस है वो है एंटिटी और कंपनी में। अब लोग पूछते हैं कि सर काम तो प्रोप्राइटरशिप से भी हो सकता है, तो कंपनी हम लोग क्योंकि सबसे ज्यादा हम लोग कंपनी ही रिकमेंडेड करते हैं और उसके लिए हमारे पास में आप बोल सकते हो कि ठोस तथ्य है। अब वो क्या है? सबसे पहला रीजन जो है दोस्तों, अगर आप प्रोप्राइटरशिप रजिस्टर्ड कर रहे हो, आपने सपोज कीजिए अपना नाम रखा है स्टार एक्सपोर्ट, आप अगर अपनी ही सिटी में सर्च करोगे आपको दो चार मिलेंगे, अगर अपने स्टेट में सर्च करोगे दस बीस मिलेंगे, पूरे इंडिया के अंदर आपको बीस तीस पचास भी ये मिल सकते हैं। तो सेम नाम जब आपका पचास लोगों का सेम नाम है, अलग अलग लोकेशन पे पूरे इंडिया में वो फैले हुए हैं, और आप जब आपका बायर आपको सर्च करेगा स्टार एक्सपोर्ट के नाम पे तो वहां पे उसको बहुत सारे स्टार एक्सपोर्ट मिलेंगे, जिसमें वो और ज्यादा कंफ्यूज हो जाएगा कि उसमें आपकी प्रोफाइल कौन सी है। और यहां पे जैसा मैंने कहा कि assurance level between buyer and seller जो होता है वो यहां पे ब्रेकडाउन हो जाता है, यहां पे बायर आप पे उतना अश्योर्ड नहीं हो पाता है और इसका डायरेक्ट इफेक्ट जो है वो आपके पेमेंट टर्म पे होता है, क्योंकि बायर यही कहता है कि यार मैं आप पे भरोसा क्यों करूं, आपका जो नाम है वैसी दस कंपनियां और है या दस फर्म और है, पचास फर्म और है, कल को क्या होगा मुझे नहीं पता, और ये फ्रॉडनेट एक्टिविटीज में चलता रहता है। जबकि अगर आप इस साइड में देखोगे कॉर्पोरेट बिजनेस स्ट्रक्चर में एज एन कंपनी, जो नाम आपकी कंपनी को एक बार मिल जाता है वो पूरे इंडिया में आप ही के पास में रहता है। और ये बहुत बड़ी चीज होती है दोस्तों, क्योंकि जब बायर आपको सर्च करेगा तो आप directly ministry of corporate affairs के डाटाबेस में से भी उसके सामने डाटा निकलेगा, तो वो एक एश्योरेंस लेवल को क्रिएट करता है। बायर के माइंड में आपके लिए एक स्टेबिलिटी क्रिएट करता है कि नहीं यार ये भागने वालों में से नहीं है, क्योंकि एक प्रोप्राइटरशिप का मतलब होता है बैंक अकाउंट बंद, दुकान बंद, धंधा बंद। लेकिन एक कंपनी के लिए ये इतना आसान नहीं होता है। कंपनी को शुरू करना, कंपनी को क्लोज करने के लिए भी काफी कुछ करना पड़ता है, इसलिए बायर बहुत ज्यादा अश्योर्ड होता है और इसका इफेक्ट गिरता है आपके पेमेंट टर्म्स पे। अगर बायर अश्योर्ड है तो वो आपको पेमेंट भी इजीली दे देता है। यहां पे प्राइसिंग जो है इसकी थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज की रहती है, इसको हम एक्सपोर्टर रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल बोलते हैं फूड एंड एग्रीकल्चर के लिए। जबकि वही चीज है कि अगर आपकी प्रोडक्ट रेंज चेंज होती है, स्पाइस बोर्ड आता है तो उसकी प्राइसिंग अलग होती है, कोकोनट बोर्ड का, एडिबल ऑयल का, सबकी प्राइसिंग यहाँ पे अलग होती जाती है। स्पेशल डॉक्यूमेंट भी इसमें वही एफएसएसआई हो, ब्रांड रजिस्ट्रेशन, आईएसओ, हलाल, क्योंकि अगर आप स्पाइसेस में काम करते हो तो आपको एफएसएसआई भी लगेगा, ब्रांड होना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि ब्रांडिंग ही वो है जो आपके बिजनेस का वैल्यूएशन क्रिएट करती है, ब्रांडिंग वो है जो आपके बिजनेस को आगे लेके जाती है। आईएसओ आपके स्टैंडर्ड प्रोसेस के लिए होता है, गल्फ कंट्रीज के लिए हलाल होता है। तो ये कुछ स्पेशल डॉक्यूमेंट होते हैं, इनकी कॉस्टिंग अलग होती है, इनके हर की कॉस्टिंग अलग होती है। एफएसएसआई सेंट्रल वन ईयर के लिए मिनिमम बनाया जाता है और फाइव ईयर के लिए मैक्सिमम हो सकता है। ब्रांड रजिस्ट्रेशन अगर एक बार रजिस्टर्ड हो जाए तो दस साल के लिए होता है, उसके बाद में आपको रिन्यूअल करना होता है। आईएसओ, हलाल, ये सब तीन तीन साल के लिए होते हैं, जिनकी प्राइसिंग अलग अलग होती है, अलग अलग कंट्री के अकॉर्डिंग होती है। तो यहां पे आप लोगों को सोचना होगा कि आपके लिए परफेक्ट बिजनेस स्ट्रक्चर कौन सा है। आप लोगों के पास में दोनों ऑप्शन अवेलेबल हैं। मेरा रिकमेंडेशन हमेशा यही रहता है कि बाकी जो चीजें हैं वो मैंडेटरी पोर्शन में है, उनका कोई भी अल्टरनेटिव आपके पास में अवेलेबल नहीं है। सिर्फ जो एक अल्टरनेटिव है वो है एंटिटी और कंपनी के अंदर। सो, मेरा कहना यही है कि अगर आपके पास में लॉन्ग टर्म प्लानिंग हो, अगर उतना आपके पास में डेडिकेशन और पेशेंस हो कि हाँ मुझे लॉन्ग टर्म के लिए एक्सपोर्ट इंपोर्ट में बने रहना है, काम करना है, तो मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि कॉर्पोरेट बिजनेस स्ट्रक्चर को चूज कीजिए ताकि आप लोगों की एक बिजनेस वैल्यू जो है वो क्रिएट हो सके। इसके बाद में बहुत सारे लोग वेबसाइट के लिए भी पूछते हैं, तो startup website and social media ऐसा करके बहुत सारे लोग आते हैं, सर वो तो पांच हजार में वेबसाइट दे रहा है, सर वो दस हजार में दे रहा है, सर हमने बनवाई पंद्रह हजार में। अब ये वेबसाइट है, स्टैटिक्स होती है, डायनेमिक होती है, इंफॉर्मेशन ही सिर्फ इन पे होती है। यहां पे इनसाइड अगर आप प्रोडक्ट पे क्लिक कर रहे हो, कोई डाटा, कोई डिटेल, कहीं पे कोई गेट कोड का ऑप्शन नहीं, कुछ भी नहीं रहता, कोई सोशल मीडिया स्ट्रक्चर नहीं रहता, कोई गूगल अवेलेबिलिटी नहीं है, कोई डिजिटल मार्केटिंग, कोई एसईओ का पार्ट नहीं होता है। और इनके भी आपको पंद्रह हजार रुपए के समथिंग एक साल में आ जाता है। फीचर्स उनके अंदर वही होता है, शेयर्ड होस्टिंग होती है जो आप लोगों को अनलिमिटेड होस्टिंग बताया जाता है, लेकिन वो अनलिमिटेड जो प्रोवाइडर है उसके लिए होता है। ये अलग कॉन्सेप्ट है, कोई सिक्योरिटी एसएसएल वगैरह का कोई सीन नहीं होता, एसईओ, यूनिक कंटेंट कुछ भी यहाँ पे अवेलेबल नहीं होता है। फिर भी लोग सिर्फ प्राइस देखते हैं, क्योंकि जब हम फुल्ली लोडेड वेबसाइट कहते हैं और जब हम प्राइस बताते हैं तो यहां पे भी आप लोगों को समझने की जरूरत होगी, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं यार आप तो बहुत महंगे हो। यहां पे हम लोग जो फुल्ली लोडेड वेबसाइट बनाते हैं उसमें कंप्लीट एक Exporter वेब प्रोफाइल बनाई जाती है, यानी आपके बिजनेस को ऑनलाइन किस तरीके से रिप्रेजेंट करना है इन फ्रंट ऑफ बायर, उसका पूरा स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है। गूगल ऑप्टिमाइजेशन के अकॉर्डिंग हम लोग पूरा का पूरा क्रिएट करते हैं, क्योंकि अगर आपकी वेबसाइट गूगल पे आ ही नहीं रही है तो उस वेबसाइट का बना के क्या फायदा। अगर आपकी वेबसाइट को गूगल ही नहीं दिखा रहा है, दोस्तों रोजाना एक लाख से ज्यादा वेबसाइटें बनती है, बंद होती है, आपको उस कैटेगरी में नहीं आना चाहिए। आप ये चीजें चाहे थोड़ा टाइम लेके कीजिए, लेकिन एक बार अच्छे से कीजिए ताकि ये आपके लिए लॉन्ग टर्म के लिए हो। यहां पे फुल्ली लोडेड वेबसाइट में हम मल्टी लैंग्वेज उसको करते हैं कि पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी ओपन हो, एसएसएल सर्टिफिकेट हो, security level, inside security level का ध्यान रखा जाता है इंक्रिप्टेड मोड के साथ में, रिक्वेस्ट फॉर कोटेशन सिस्टम होता है, लाइव चैट सिस्टम होता है, व्हाट्सएप चैट सिस्टम होता है। और दोस्तों मजे की बात यह है कि हम भी इसका थर्टी थाउजेंड चार्ज करते हैं, बट फॉर टू इयर्स। तो यहां पे अगर आप कॉस्टिंग देखते हो तो हम थर्टी थाउजेंड जब बोलते हैं तो लोग कहते हैं कि सर आप बहुत महंगे हो, लेकिन जो फैसिलिटीज जो फीचर्स आपको यहां पे दिए जाते हैं वो अगर आप कंपेयर करते हो वैल्यू के साथ में, अगर आप कंपेयर करते हो टाइम ड्यूरेशन के साथ में, तो यकीन मानिए it's a best value product, जिसमें हम स्पेशल फीचर्स भी देते हैं। डेडिकेटेड होस्टिंग हो गई, उसके डेडिकेटेड आईपी हो गया, प्रोफेशनल ईमेल आईडीज हो जाता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइज के अकॉर्डिंग पूरी वेबसाइट बनाई जाती है, यूनिक कंटेंट, सारी चीजें यहां पे प्रोवाइड की जाती है। दोस्तों वेबसाइट के साथ साथ में सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन हो, सोशल मीडिया स्ट्रक्चर हो, Mobile App हो, ये भी सारी एप्लीकेशन सिस्टम जो है वो हमारे पास में एड ऑन कार्ट बेसिस रहती है, यानी अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो, अदरवाइज उसको साइड में रखा जाता है। लेकिन सोशल मीडिया स्ट्रक्चर भी हम लोग इसके साथ में क्रिएट करवा देते हैं, बट मार्केटिंग सिस्टम जो है वो अलग से पेड होता है। अब यहां पे आप लोगों को देखने वाली बात यह है कि हमारी जो कॉस्टिंग है या जो हम सेटअप बताते हैं उसकी जो कॉस्टिंग ज्यादा दिखती है, लेकिन वो कॉस्टिंग लॉन्ग टर्म बिजनेस के अकॉर्डिंग होती है दोस्तों, क्योंकि जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस कोई 10 दिन, 15 दिन, 1 महीने, 2 महीने का खेल नहीं है। इसमें पैसेंसफुली आपको काम करते रहना है, कंटिन्यू एफर्ट्स आपको देने पड़ते हैं, निरंतरता आपको बिजनेस में बनानी होती है। खुद के स्किल डेवलपमेंट के लिए, खुद के बिजनेस डेवलपमेंट के लिए आपको निरंतर प्रयास करने होते हैं और उस निरंतर प्रयास के लिए आपके पास में एक अच्छा बिजनेस स्ट्रक्चर और एक अच्छी प्रोफाइल चाहिए, क्योंकि एक अच्छा बिजनेस स्ट्रक्चर और प्रोफाइल इंसान के अंदर जिस तरीके से रीढ़ की हड्डी पूरे बॉडी को खड़ा करती है, उसी तरीके से एक अच्छा बिजनेस स्ट्रक्चर आपके बिजनेस के लिए बैकबोन यानी रीढ़ की हड्डी का काम करता है। दोस्तों अगर आप लोग ये सोचते हैं कि हाँ भाई एक छोटे मोटे सिर्फ मैं करके देखता हूं हो जाएगा तो आईसी से मैं ये कर लूंगा वो कर लूंगा, यहां पे ऐसा कुछ नहीं होता है। आईसी के बेसिस के ऊपर सिर्फ आप कोरियर वाला जो सिस्टम है, शॉर्ट सिस्टम, वो आप लोग कर सकते हो। उसके अलावा जब आप बल्क में जाने की सोचोगे तब भी आपको इसी बिजनेस स्ट्रक्चर को देखना पड़ेगा। जो लोग भी इस बिजनेस स्ट्रक्चर के बारे में और डीप में जाना चाहते हैं या एक्सपोर्टर रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल हो या एक्सपोर्टर वेब प्रोफाइल बनवाना चाहते हैं, ऑन स्क्रीन आपको नंबर दिख रहे होंगे, कॉल कीजिए, डिटेल लीजिए। अगर आपका पहले से बिजनेस स्ट्रक्चर है तो आपके प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग आपको और क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए उनकी पूरी डिटेल लेने का प्रयास कीजिए, क्योंकि एक अच्छे बिजनेस स्ट्रक्चर के साथ में अगर आप अप्रोच करते हो इंटरनेशनल मार्केट में तो यकीन मानिए बायर आपका होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। जय हिंद, जय भारत।